Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग 24 अप्रैल को पटवारी परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों के डिटेल्ड सॉल्यूशन की। इससे पहले कि अगर मैं बात करूं तो इशार अहमद सर के द्वारा आप लोगों को जीएस से संबंधित सभी प्रश्नों का डिटेल्ड सॉल्यूशन ऑलरेडी प्रोवाइड कराया जा चुका है। साथ ही साथ कुछ ऐसे भी प्रश्न आपने देखे होंगे जो कि ऑलरेडी सर ने डिस्कस किए हुए थे और एज it is आपको क्वेश्चन देखने को मिले हैं जीएस के सेक्शन में। इसी प्रकार Reasoning से संबंधित पूछे गए प्रश्नों का जो डिटेल्ड सॉल्यूशन है वो आप मेरे साथ यहाँ पे देखने वाले हैं। और अगर मैं बात करूं मैथमेटिक्स की तो मैथमेटिक्स से रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उसको आप मिथुन सर के साथ में डिस्कस करने वाले हैं डिटेल्ड सॉल्यूशन के तहत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं Reasoning में कौन-कौन से प्रश्न यहाँ पे देखने को मिले हमें इस पटवारी परीक्षा में। तो सबसे पहला प्रश्न आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है डाई से संबंधित, यानी कि पासे से संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है। और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने यहाँ पे गलतियां करी हैं। गलती क्या करी, इसका जो एक्चुअल आंसर है वो क्या होना चाहिए, इन सभी पे हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो अगर मैं डाइस की बात करूं तो यहाँ पे आपको एक ही पासे की चार अलग-अलग स्थितियां जैसा कि बेसिकली देखने को हमें मिलता है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं प्रश्न की बात करूं तो ये प्रश्न में एक ही पासे की स्थितियां हमें बनती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। क्यों नहीं दे रही, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि इस प्रश्न को आप रीजन के साथ समझें तो आपको ऑलरेडी एसएससी के Playlist में वीडियो मिल जाएगा डाई से संबंधित, जहां पे आपको बिल्कुल डिटेल में रीजन के साथ हर एक बात को डिस्कस किया गया है। तो अगर मैं बात करूं इस प्रश्न की तो यहाँ पे अगर हम पोजीशन एक को पिक करते हैं और पोजीशन दो को पिक करते हैं, यानी कि अगर हम एक और दो को पिक करते हैं तो यहाँ पे जो हमें कॉमन एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं पांच और छह दोनों में कॉमन दिखाई दे रहे हैं। तो जो रिमेनिंग होता है वो क्या होता है, एक दूसरे का अपोजिट होता है, यानी कि यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, चार का अपोजिट तीन को ले सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे पोजीशन टू एंड थ्री की, तो जब मैं पोजीशन टू एंड थ्री की बात करता हूं तो इन दोनों में हमें तीन कॉमन दिखाई दे रहा है, यानी कि पोजीशन अगर टू की हम बात करें तो तीन से क्लॉकवाइज जाने पे हमें मिलेगा तीन, पांच और छह। और इसी प्रकार पोजीशन तीन से हमें यहाँ पे तीन के बाद देखने को मिलेगा दो और एक, यानी कि यहां से भी हमें तीन का अपोजिट क्या बनता हुआ दिखाई दे रहा है, चार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन जब हम बात करते हैं पोजीशन तीन और चार की, तो जब पोजीशन तीन और चार की बात करेंगे तो इसमें आपको कॉमन दिखाई दे रहा है वन, यानी कि अगर पोजीशन हम तीन में वन से क्लॉकवाइज मूव करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा हमें थ्री और टू, और पोजीशन फोर में अगर हम यहाँ पे कॉमन सरफेस से मूव करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो यहाँ पे मिलेगा हमें फाइव और सिक्स, यानी कि यहाँ पे आपको थ्री का अपोजिट फाइव बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ना कि फोर। यानी कि हम फोर को यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं कि वन का अपोजिट देखने को मिलेगा। इसी प्रकार जब आप बात करेंगे यहाँ पे पहले और आखिरी पोजीशन की, तो इन दोनों में आपको कॉमन एलिमेंट दिखाई दे रहा है फाइव एंड सिक्स, और मैंने कहा कि जो बचा हुआ होगा वो क्या होगा, एक दूसरे के विपरीत होगा, तो वन का अपोजिट यहां से भी आपको क्या फोर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। It means एक बार तो एक का अपोजिट हमें चार मिल रहा है और एक बार हमें क्या मिल रहा है, चार का अपोजिट तीन मिल रहा है। तो इस प्रकार अगर मैं बात करूं तो एक ही पासे में यह संभव नहीं है कि आपके एक ही सतह के विपरीत दो अलग अलग सतहें हों, इसलिए ये आपके एक ही पासे की स्थितियां नहीं दर्शाई गई हैं। और अगर हम बात करें यहाँ पे सही उत्तर की, तो हम ऑप्शन नंबर डी के साथ में जाएंगे कि निर्धारित नहीं किया जा सकता कि यहाँ पे चार के विपरीत में कौन से अंक लिखी हुई सतह देखने को मिलेगी। क्लियर। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हम लोग अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे भी एक प्रॉपर लॉजिक बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन फिर भी अगर मैं बात करूं तो जो भी लॉजिक यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, पूछे गए प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। जैसा कि आपको एक तो लॉजिक ये आप लगा सकते हैं कि सभी नंबर्स में आपको जो यूनिट डिजिट दिखाई दे रही है वो क्या दिखाई दे रही है, टू दिखाई दे रही है। दूसरा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कुछ पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पे जब वर्टिकली, तो यहाँ पे 12 और 22 के बीच में आपको 10 का अंतर देखने को मिलेगा, 22 और 42 के बीच में आपको 20 का अंतर देखने को मिलेगा। जबकि मैं बात करूं अगर यहाँ पे 62 और 82 के बीच में, तो यहाँ पे आपको 20 का अंतर देखने को मिलेगा और 82 और 92 के बीच में आपको 10 का अंतर देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे हम 72 के साथ में जाते हैं तो 32 और बावन के बीच में 20 का अंतर और बावन और बहत्तर के बीच में 20 का अंतर, इस प्रकार से आपको ये बनता हुआ दिखाई देगा। इसी प्रकार जब हम हॉरिजॉन्टली यहाँ पे क्या करेंगे, डिफरेंस लेंगे, तो हमें कुछ इसी प्रकार का पैटर्न बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि अगर हम बात करें 12 से 32 की तो यहाँ पे 20 का अंतर, और 32 से बासठ की तो 30 का अंतर, 22 से बावन की तो 30 का अंतर और बावन से बयासी के बीच में 30 का अंतर। जबकि 42 से बावन की अगर हम बात करें तो 42 से बावन के बीच में सॉरी बयालीस से बहत्तर के बीच में यहाँ पे आपको 30 का अंतर देखने को मिलेगा और बहत्तर से बानवे के बीच में आपको 20 का अंतर देखने को मिलेगा। यानी कि जिस प्रकार के नंबर आपको यहाँ पे फर्स्ट और लास्ट में दिखाई दे रहे हैं, बीच में आपको सिमिलर नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, उसी प्रकार यहाँ पे भी आप देख सकते हैं फर्स्ट और लास्ट में नंबर्स का पैटर्न चेंज देखने को मिला है और बीच में आपको सिमिलर नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। तो अगर इस लॉजिक के तहत हम देखें तो यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर डी के साथ में जा सकते हैं। बाकी आप इंतजार करेंगे आयोग के द्वारा जारी की जाने वाली आंसर की का। क्लियर। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बताने हैं। आसानी से आप गिन सकते हैं। यदि मैं इस एरिया की बात करूं, यदि मैं इस एरिया की बात करूं तो हमें पता है इस एरिया में कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स मिल जाएंगे, तो यहाँ से मिल जाएंगे हमें तीन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स, यहाँ से भी मिल जाएंगे हमें कितने, तीन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। जबकि मैं इस वाले एरिया की बात करूं अगर, तो एक तो ये मिल जाएगा बड़ा वाला और एक मिल जाएगा छोटा वाला, दो यहाँ से मिल जाएंगे। इसी प्रकार एक यहाँ से ये हो जाएगा छोटा वाला और एक ये पूरे को मिला दें तो एक बड़ा वाला, यानी कि चार त्रिभुज यहाँ से मिल गए, तीन त्रिभुज यहाँ से मिल गए सात, तीन त्रिभुज यहाँ से मिल गए दस। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इसके अलावा भी यहाँ पे त्रिभुज बन रहे हैं, जो कि यहाँ पे आप इस प्रकार से देख सकते हैं। दस के बाद अगर हम बात करें तो एक ये हो जाएगा आपका ग्यारह और एक त्रिभुज ये आपका बन रहा है जो कि हो जाएगा बारह। इस प्रकार अगर मैं बात करूं यहाँ पे त्रिभुजों की कुल संख्या की, तो यहाँ पे कुल आपके बारह त्रिभुज बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि किसी भी विकल्प में आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसलिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका इनमें से कोई नहीं। बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो काफी आसान सा क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, जो कि कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ नहीं किया गया, केवल आपके क्या किया गया, सीक्वेंस में चेंज किया गया। और अगर मैं बात करूं मिड एलिमेंट की, जो कि आपका आई है, वहां पे आपका प्लस टू होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर मैं बात करूं यहाँ पे कैपिटल की तो एल ए टी, यानी कि सेकंड हाफ पोर्शन को क्या किया गया है, रिवर्स ऑर्डर में इस प्रकार से लिखा गया है एल ए टी। इसके बाद में आपको देखने को मिल रहा है क्या, के, यानी कि आई की प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो आई की प्लेस वैल्यू होती है नाइन और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है के, यानी कि यहाँ पे प्लस टू आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पी ए सी, यानी इसको भी आपके क्या किया गया है, रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया गया है पी ए सी। इसी प्रकार अगर हम बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की, तो प्रश्न को हम क्या करेंगे, दो इक्वल भागों में डिवाइड कर लेंगे। इस प्रकार ए में क्या करेंगे हम प्लस टू करेंगे तो यहाँ पे हमें सी देखने को मिलेगा, जो कि केवल और केवल एक ही विकल्प में बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो नंबर सीरीज पर बेस्ड आपका क्वेश्चन है और यहाँ पे जो लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा है, इस प्रकार के लॉजिक्स को हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जब हम लोग नंबर सीरीज के टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे। यानी कि अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है तीन, दस, चौबीस, पचास और बीस। तो आप में से अगर कोई भी स्टूडेंट हमारे साथ में जुड़ा हुआ है और प्रैक्टिस सेशन वगैरह का जो भी हम लोगों ने यहाँ पे सेशन कंडक्ट कराया उसको अगर आप यहाँ पे अटेंड कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप इस प्रकार के क्वेश्चंस के साथ में फैमिलियर होंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि मैंने आपको बताया कि Reasoning सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी आपके नंबर पर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं तो वहां पे नंबर्स का स्क्वायर, नंबर्स का क्यूब, इस प्रकार के लॉजिक के साथ में आपको मोस्टली क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। और आप नंबर को देख करके किस नंबर का स्क्वायर है, किस नंबर का क्यूब है, ये अगर आप पता कर पाते हैं तो क्वेश्चन बनाने में आपको काफी आसानी होगी। जैसे कि यहाँ पे भी अगर मैं बात करूं नंबर्स की तो ये सारे के सारे नंबर्स क्या हैं आपके स्क्वायर के पास के नंबर हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तीन की तो तीन आपका दो का स्क्वायर माइनस वन करने से मिलेगा। दस की बात करूं तो यहाँ पे तीन का स्क्वायर प्लस वन करने से मिलेगा। चौबीस की अगर मैं बात करूं तो पांच का स्क्वायर माइनस वन करने से मिलेगा। पचास की बात करूं तो सात का स्क्वायर प्लस वन करने से मिलेगा। 120 की बात करूं तो 11 का स्क्वायर माइनस वन करने से मिलेगा। तो अगला किस नंबर का हम स्क्वायर लेंगे और प्लस होगा कि माइनस होगा, ये अब तक आपको समझ में आ चुका होगा। जैसा कि आप नंबर देख सकते हैं कि 2 3 5 7 11, यानी कि सारे के सारे क्या है, प्राइम नंबर है। तो अगला जो आपका प्राइम नंबर मिलेगा वो मिलेगा आपका 13, यानी कि 13 का हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। 13 का स्क्वायर कितना होता है, 169। अब प्लस माइनस भी यहाँ पे आपको अल्टरनेट देखने को मिल रहा है, minus plus minus plus minus, तो अगला क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि 170 क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न का। बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को एरर समझ में आया, जैसे कि ए और सी की अगर हम बात करें तो प्लेस वैल्यू का सम, सभी आपके जितने भी यहाँ पे बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं आगे, तो इनमें क्या दिया गया आपको, सम ऑफ प्लेस वैल्यू जो बीच के बॉक्स में आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि 4 और 6 की बात करें तो 10 लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, 9 और 7 की बात करें तो 16 लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि 1 और 3 की बात करें तो यहाँ पे 4 होना चाहिए था। हालांकि इसको छोड़िए, यहाँ पे हम बात करेंगे क्वेश्चन के आंसर की, जो कि आप यहाँ पे केवल और केवल पैटर्न से ही निकाल सकते थे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इस प्रकार का पैटर्न बन रहा है और इसके बाद दोनों कॉर्नर पे आपको इस प्रकार का पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इस प्रकार का पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इन द सेम वे यहाँ पे भी जब आपका इस प्रकार से ये अंदर की ओर पैटर्न बना हुआ है तो इसके बचे हुए जो दो कॉर्नर हैं आपको इस प्रकार से पैटर्न बनता हुआ दिखाई देगा, जिसके बेसिस पे आप बाकी के तीन ऑप्शंस को क्या कर सकते थे, यहाँ पे एलिमिनेट कर सकते थे। यानी कि ये ऑप्शन भी आपका हो जाएगा एलिमिनेट, ये भी एलिमिनेट हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। बचा आपका एक ही विकल्प, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे एल और जे आपको देखने को मिल रहा है। अगर एल की बात करें तो प्लेस वैल्यू 12, जे की बात करें तो प्लेस वैल्यू 10, यानी कि दोनों का सम आपको 22 देखने को मिल रहा है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। कॉपी की अगर हम बात करें तो तीन छह डबल सात आपको दिखाई दे रहा है। लॉजिक की अगर हम बात करें तो सी की प्लेस वैल्यू होती है 3, ओ की होती है 15, जबकि यहाँ पे देखने को मिल रहा है 6। तो लॉजिक मैंने डिस्कस किया हुआ already, sum of the digits of place value, यानी कि हमने क्या किया है, प्लेस वैल्यू की डिजिट्स का सम कर दिया है। तो पी की बात करें तो प्लेस वैल्यू होती है 16, 6 एक मिलाओगे तो 7, वाई की प्लेस वैल्यू होती है 25, 2 और 5 मिलाओगे तो 7 बनता हुआ दिखाई देगा। निकालना हमें किसके लिए, निकालना हमें यूक्रेन के लिए, तो 2 और 1 मिलाओगे तो 3 बन जाएगा। फिर के की बात करें तो 1 और 1 2 बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका एलिमिनेट हो गया। आर की बात करें तो 8 1 9 बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका एलिमिनेट हो गया। ए की बात करें तो आपको 1 मिलेगा देखने को, और आई की बात करें तो 9 मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए आते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन पर। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो मैथमेटिकल ऑपरेशंस पर बेस्ड आपका क्वेश्चन है। यहाँ पे फटाफट से हम क्या करते हैं, इक्वेशन लिख लेते हैं। इक्वेशन की अगर हम बात करें तो इक्वेशन इस प्रकार से बनेगा 25, और पेंटागन की अगर हम बात करें तो डिवाइडेड बाई के लिए है, डिवाइड बाई ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो आपका माइनस के लिए है, और स्क्वायर की हम बात करें तो मल्टीप्लाई के लिए है, और अगला अगर हम बात करें तो आपका है प्लस के लिए। क्लियर? इसको जब सॉल्व करेंगे तो बोर्ड मास का रूल हम लोग फॉलो करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो ये वैल्यू मिल जाएगी हमें पाँच माइनस बीस और प्लस का सत्ताईस। तो सत्ताईस और पाँच हो गया बत्तीस, बत्तीस में से बीस घटाओगे तो वैल्यू मिलेगी बारह। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, जो कि आपका मिसिंग नंबर पर बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। काफी आसान सा क्वेश्चन है, चाहे तो आप यहाँ पे रो वाइज जाएंगे या फिर आप कॉलम वाइज जाएंगे तो आपको जो नंबर्स का सम देखने को मिलेगा वो आपको एक ही देखने को मिल रहा है। जैसे कि बात करें छः चार दस दो बारह और एक तेरह, चार तीन सात तीन दस तीन तेरह, चार दो छः चार दस तीन तेरह, और यहाँ पे बात करें तो छः चार दस दो बारह, तो बचा कितना एक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसको आप वर्टिकली भी देख सकते थे। यहाँ पे देखिए चार तीन सात चार ग्यारह और दो तेरह, तीन दो पाँच चार नौ चार तेरह, एक और तीन चार, चार तीन सात और छः तेरह। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो छः चार दस दो बारह, तो बचता है आपका एक ही नंबर एक, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो आपको जो सिंगल लाइन है इस प्रकार से आपको लाइन देखने को मिल रही है, तो ये किसको निरूपित करती है, तो ये आपको वन के लिए लाइन देखने को मिलेगी। इसी प्रकार जब दो लाइनें हैं यहाँ पे तो आपको ये देखने को मिल रही है किसके लिए, फोर के लिए। जब तीन लाइनें हैं तो किसके लिए मिल रही है देखने को, नौ के लिए मिल रही हैं। तो पूछा है तब किसके द्वारा आपके सोलह को निरूपित किया जाएगा, यानी कि जितनी नंबर ऑफ लाइंस है उसी का हम क्या कर दे रहे हैं, उसी नंबर का हम स्क्वायर कर दे रहे हैं। एक लाइन है तो एक का स्क्वायर कर दिए तो एक, दो लाइन है तो दो का स्क्वायर कर दिए चार, तीन लाइन है तो तीन का स्क्वायर कर दिए नौ। तो ऑब्वियस सी बात है चार लाइन वाले के साथ में हम जाएंगे और चार लाइन है तो चार का स्क्वायर करने से हमें क्या मिल जाएगा, सोलह मिल जाएगा। यानी कि करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर पूछे गए प्रश्न के लिए। बढ़ते हैं यहाँ पे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे छह बारह तीस, फिर आपको क्वेश्चन मार्क एक सौ बत्तीस और एक सौ बयासी देखने को मिल रहा है। तो इन नंबर्स की मैं बात करूं तो अगेन मैंने कहा नंबर्स कहीं ना कहीं आपको पहचानना आना चाहिए। अगर हम छह की बात करें तो छह यहाँ पे आपका दो का स्क्वायर प्लस दो, बारह की बात करें तो तीन का स्क्वायर प्लस तीन, तीस की बात करें तो पांच का स्क्वायर प्लस पांच। तो यहाँ पे जो दो क्वेश्चन आपको देखने को मिले सीरीज के, लगभग लगभग आपके एक ही पैटर्न पर बेस्ड आपको देखने को मिले। यानी कि इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यह भी आपका प्राइम नंबर की सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। यानी कि प्राइम नंबर के सीक्वेंस में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे नंबर्स का स्क्वायर ले रहे हैं और उसमें हम क्या कर दे रहे हैं, उसी नंबर को ऐड कर दे रहे हैं जिस नंबर का हमने स्क्वायर लिया हुआ है। जैसे कि दो तीन पांच, अगला नंबर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे सात, सात का स्क्वायर प्लस सात करोगे तो नंबर मिल जाएगा आपको यहाँ पे फिफ्टी सिक्स। इसको वेरीफाई कर सकते हो अगले नंबर के साथ में ग्यारह का स्क्वायर, अगला प्राइम नंबर आएगा आपका ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर प्लस ग्यारह करोगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी वन थर्टी टू।
और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे तो 13 का स्क्वायर प्लस 13 करने से आपको मिल जाएगा 182। इसको आप इस प्रकार से भी समझ सकते थे कि दो का स्क्वायर हम किसमें कर दें, इसके अगले नंबर में कर दें, बात वही है, दो तिहाई छः। फिर हम क्या करें, तीन का स्क्वायर उसके अगले नंबर में कर दें बारह, तीन के बाद अगला प्राइम नंबर मिलेगा पांच, पांच का स्क्वायर उसके अगले नंबर पे कर दें छह पंचे तीस, अगला प्राइम नंबर मिलेगा हमें सात, तो सात का हम क्या करें मल्टीप्लाई कर दें उसके अगले नंबर में, यानी कि आठ सत्ते छप्पन। यहाँ पे आंसर की अगर हम बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो पूछा जा रहा है विलुप्त चित्र कौन सा है। विलुप्त अगर हम चित्र की बात करें तो ए बी डी देखने को मिल रहा है, फिर अगला स्टार्ट हो गया आपका ई एफ एच, तो एच के बाद अगर हम बात करें तो मिलेगा हमें आई जे और यहाँ पे मिलेगा आपका प्लस टू यानी कि एल। तो आई जे और एल आपको देखने को मिल रहा है, आई जे एल केवल और केवल ऑप्शन नंबर सी में। नंबर की बात करें तो नंबर से भी आप इसको पिक कर सकते थे one two three four five six seven eight, तो यहाँ पे आपको मिलेगा nine ten eleven twelve. Option number C क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे एक पैटर्न को फॉलो करते हुए आपका फिगर्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फिगर आपके सेकंड वाले लाइन में देखने को मिल रहा है, सेकंड वाले कॉलम में आपको जो देखने को मिल रहा है, अगले कॉलम में क्या हो जा रहा है, जो अंदर इसकी आकृति है वो रिवर्स ऑर्डर में आपको देखने को मिल रही है, या कह सकते हैं आप उसका वाटर इमेज आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें अगली आकृति की, तो इसका जो अंदर आपको आकृति देखने को मिल रहा है, इसका क्या देखने को मिलेगा आपको, वाटर इमेज देखने को मिलेगा, जो कि केवल और केवल यहाँ पे तीसरे अगर हम बात करें तो आकृति में हमें देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो बोला है यदि सर्कल क्या है मेडिकल स्टोर के लिए है, ट्रायंगल है किराना दुकान के लिए, पेंटागन है फल दुकान के लिए, स्क्वायर है जनरल स्टोर, तथा इनके अंदर की संख्या इनकी कुल संख्या को सूचित करती है, तब कौन न्यूनतम है। तो न्यूनतम की अगर हम बात करें तो सबको हम यहाँ पे सेपरेट लिख लेते हैं। स्क्वायर वाले की अगर मैं बात करूं, स्क्वायर वाले की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे तीन पांच और चार यानी कि आठ चार बारह। फिर अगर मैं बात करूं यहाँ पे ट्रायंगल की, तो ट्रायंगल के अंदर हमें दिखाई दे रहा है चार पांच नौ और आठ सत्रह। फिर अगर मैं बात करूं यहाँ पे पेंटागन की तो पांच चार नौ सात सोलह। और अगर मैं बात करूं सर्कल की तो सात पांच बारह और आठ बीस नौ उनतीस यानी कि ट्वेंटी नाइन। तो स्क्वायर किसको दर्शाता है, केवल हमें ये देखना है। तो स्क्वायर आपके दर्शाता है किसको, जनरल स्टोर को। तो जनरल स्टोर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात करते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन की।
अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे आपसे ऑड वन आउट पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है। ऑड नंबर होता है, इवन नंबर होता है, प्राइम नंबर होता है, कंफ्यूजिंग नंबर जैसा हमें कुछ भी देखने को नहीं मिलता है, यानी कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। तो ये हो गई बात Reasoning की। इसके बाद की अगर हम बात करें तो इसके बाद जो मैथ्स के सेक्शन में क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे वो आपके साथ में डिस्कस करेंगे मिथुन सर। Thank you.